एक लेडी मेरे पास आई और उन्होंने बोला कि पंडित जी पिछले कुछ दिनों से ऐसा हो रहा है कि हर चीज़ ख़राब हो रही है, गाड़ी ख़राब हो रही है उसमें पैसे लग रहे हैं, तबीयत ख़राब हो रही है उसमें पैसे लग रहे हैं, इवन जॉब में भी अचानक से इश्यूज पता नहीं कहाँ से पैदा होने लग गए। और जब उनसे पूछा गया कि क्या कुछ दिनों पहले आपको किसी ने किसी तरह का इलेक्ट्रॉनिक गैजेट गिफ्ट किया था, तो उन्होंने बोला हाँ, मेरी बहन ने मुझे आईफोन गिफ्ट किया था। लेकिन उससे क्या, उसी से तो सब कुछ है। कई सारी चीज़ें जो हमें गिफ्ट में मिलती हैं वो हमें सूट नहीं करती हैं। और ये बात शायद आप भी कहीं ना कहीं बचपन से सुनते चले आए होंगे कि भगवान की मूर्ति गिफ्ट में मत लेना, किसी से किसी तरह की रिलीजियस बुक गिफ्ट में नहीं ली जाती है, हर किसी को कपड़े अपने दान में नहीं दिए जाते हैं या लिए जाते हैं। ऐसे कहीं ना अलग अलग सुना। और आजकल इंस्टाग्राम के ज़माने में तो आपने रील में ये भी सुना होगा, परफ्यूम गिफ्ट मत करो, वॉलेट गिफ्ट मत करो, किसी को शू गिफ्ट मत करो वरना रिलेशनशिप में लड़ाई हो जाएगी। बट ये सब के पीछे का लॉजिक क्या है, या फिर ये सब कुछ मनगढ़ंत है? कुछ भी मनगढ़ंत नहीं है। और इन सब के पीछे का लॉजिक आज के इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आपको किस तरह के गिफ्ट्स बिल्कुल नहीं लेने चाहिए और आपको किस तरह के गिफ्ट्स दूसरों को देने चाहिए। इवन आपने ये भी देखा होगा कई बार कि जब आप ना बहुत खुशियाँ मनाते हैं, कोई सेलिब्रेशन करते हैं अपने घर में, तो अचानक से लड़ाइयाँ हो जाती हैं, घर में महाभारत छिड़ जाती है। कोई मेहमान घर में आता है और घर से छोड़कर जाता है, उसके आने से पहले और जाने के बाद घर में लड़ाइयाँ होने लग जाती हैं। क्या है इनके पीछे का लॉजिक, इनके पीछे का कारण, ये सब कुछ इस वीडियो में डिटेल में सीखेंगे, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो ये बिल्कुल शुभ मुहूर्त है चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देने का। तो दोस्तों आज के हमारे वीडियो को आपको समझने के लिए, जैसा कि हर बार मैं करता हूं ना कि किसी लॉजिक पर ही मैं आपको समझाता हूं और ए टू जेड आपको बातें बताता हूं ताकि आपके अंदर तक वो चीज़ घुस जाए और आप वो गलती ना करके अपनी लाइफ को बेहतर बना सके। और उसके लिए हमें एक हथियार चाहिए होता है और आज की वीडियो में आपका हथियार बनेगी आपकी अपनी लग्न कुंडली। किसी भी ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की सर्च कर लीजिए, गूगल पे जाइए, सर्च करिए फ्री कुंडली सॉफ्टवेयर और वहाँ पे अपनी बर्थ डिटेल्स को फिल कर कर अपनी लग्न कुंडली, जैसे कि आपकी स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, इस तरह की एक लग्न कुंडली अपने साथ रख लीजिए। आप अपने घर वालों की लग्न कुंडली भी अपने साथ आसपास रख सकते हैं और अगर ऑलरेडी आपके पास अपनी कुंडली है तो बस उसे ओपन कर लीजिए, क्योंकि इस कॉन्सेप्ट को समझना बहुत आसान है लेकिन एक्यूरेटली हम इसको समझेंगे। देखिए, तो अब आपके पास आपकी लग्न कुंडली आ गई है। अब हम समझते हैं कि कुंडली में गिफ्ट के भाव कौन सा होता है, गिफ्ट को कैसे देखा जाता है, कैसे इसको पढ़ा जाता है। तो सबसे पहले ये होता है आपके हॉरोस्कोप का फर्स्ट हाउस। ये आपका, मेरा, हर किसी का फर्स्ट हाउस यही रहेगा। यहाँ पे हो सकता है नंबर कुछ भी लिखा हो, नंबर जो होता है वो राशि को रिप्रेजेंट करता है। जैसे नंबर वन मेष राशि है, दो वृषभ राशि है, तीन मिथुन राशि है, चार कर्क राशि है, ऐसे करके ग्यारह कुंभ राशि, बारह मीन राशि है। तो नंबरों पे नहीं जाना है, नंबर कुछ भी हो सकते हैं। यहाँ पर हमें हाउस फिक्स, जो चीज़ें फिक्स हैं उनको ध्यान में देना है। जैसे कि ये फर्स्ट हाउस सबका फिक्स है, ये सेकेंड हाउस है, ये सबका फिक्स है, वैसे ही ये एट्थ हाउस है, हम सब का 8th house यही होता है। अब आप ना, आप स-, आप सबके जीवन में ना पैसा कमाना बहुत बड़ी ज़रूरत, ज़रूरत है। गाड़ी, जीवन की गाड़ी चलानी है तो पैसा कमाना है। जो धन है, जो धन आप कमाते हो, जिसके लिए आपने परिश्रम किया है, जिसके लिए आपने मेहनत करी है, वो धन देखा जाता है यहाँ पे, और इसको बोला जाता है संचित धन, यानी कि आपने अपनी पुरुषार्थ से इसको संचय किया है। लेकिन एक तरह का धन और होता है, वो धन जो कि जिसके लिए आपने कोई खास मेहनत नहीं करी है, वो किसी ने आपको दे दिया है। जैसे हमें अपने इनहेरिटेंस में प्रॉपर्टी मिल जाती है, कई बार कई लोगों को दहेज मिल जाता है, और ऐसे ही गिफ्ट भी मिल जाते हैं। सो ये जो धन है ये देखा जाता है जिसके लिए आपने परिश्रम नहीं किया है, जिसके लिए आपने कोई मेहनत नहीं करी है, ये वाला धन यहाँ पे देखा जाता है। इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ, बिना मेहनत वाला धन, बिना मेहनत वाला। सो बेसिकली हम जब गिफ्ट की बात कर रहे हैं तो हमें यही हाउस देखना है, आपका 8th house. अब 8th house में सिर्फ गिफ्ट नहीं होता दोस्तों, 8th house one of the most dangerous houses में से एक बोला गया है। इसमें सडन लॉस, दुख, कष्ट, पीड़ा, suffering, health issues, financial losses, ये सब कुछ इससे देखा जाता है। तो ये one of the most dangerous houses में से भी एक है। और जब गिफ्ट यहाँ पे एसोसिएटेड है तो इस हाउस के गिफ्ट जब आप लेना, रिसीव करने शुरू कर देते हैं तो आप इस हाउस को एक्टिवेट कर रहे हैं। और जब ये हाउस एक्टिवेट करोगे आप तो क्या होगा, आपके जीवन में भी दुख, कष्ट, पीड़ा, suffering, financial losses, health loss आप फेस करने लग जाओगे। कहीं ना कहीं से वो चीज़ होने लग जाएगी और ये चीज़ कहीं ना कहीं आपने फील की होगी। तो अब हम कौन सी चीज़ें ना लें? ऐसे तो भाई ज़िंदगी में कुछ गिफ्ट मिलते हैं, अच्छे लगते हैं हमें, कोई आके आईफोन दे रहा है, कोई लैम्बोर्गिनी दे के चला जा रहा है, तो हमें अच्छा लगता है ना। लेकिन हर चीज़ आपके लिए मनाही नहीं है, बस वो चीज़ आपको नहीं लेनी है जो प्लेनेट यहाँ पर बैठा है। जैसे कि ले सपोज मैं यहाँ पे हम लोग 1 से लेकर 9 तक के सारे 9 ग्रहों को डिस्कस करेंगे और कुछ छोटे-छोटे रूल्स और बीच में आपको बताऊंगा, वो भी आपको ध्यान रखना है। जैसे कि हमें क्या ध्यान रखना है, अब अगर आपके हॉरोस्कोप में यहाँ पर राहु बैठा है, फॉर एग्जाम्पल आर ए लिखा है या फिर रा लिखा है, तो आपको किसी भी तरह के इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स रिसीव नहीं करने हैं। ईयरफोन्स हो गए, मोबाइल हो गया, या फिर जो भी चीज़ बिजली से चलती है, स्पीकर इवन, अ, आपको रिसीव नहीं कर रहे हैं। जो चीज़ बैटरी से चलती है वो भी आपको रिसीव नहीं करनी है। अगर आप ये रिसीव करते हो तो आप अपने एट्थ हाउस को एक्टिवेट करते हो, जिससे कि आप किसी ना किसी तरह का लॉस अपने लिए खुद इन्वाइट कर रहे हो। और देखिएगा जब नुकसान होने वाला होता है, जब या, या फिर जब राहु की दशा आपकी चल रही है, तो यही इसी तरह की चीज़ें लोग आकर आपको गिफ्ट करते हैं। अब राहु में सिर्फ बिजली के उपकरण या फिर इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स नहीं आते, राहु में कई सारी चीज़ें भी आती हैं जो कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। तो इन सारी चीज़ों को आपको रिसीव करने से अवॉइड करना है, बचना है। अब हो सकता है कि आप में से किसी का यहाँ पर, अ, मंगल लिखा हो, यहाँ पर मार्स बैठा हो, मंगल या मार्स एक ही बात है। अब अगर यहाँ पर मंगल बैठा है तो आपको किसी भी तरह की मिठाई, स्वीट डिशेस खाने से परहेज करना चाहिए। आपको किसी भी तरह की प्रॉपर्टी किसी से फ्री में नहीं लेनी चाहिए। वैसे प्रॉपर्टी कोई देता नहीं है इतनी जल्दी फ्री में, पर क्या पता आप भाग्यशाली हो, आपको कोई दे दे। अगर कोई दे रहा है और आपको लेना है तो उसके लिए क्या करना है वो हम अभी लास्ट में डिस्कस करेंगे। और मंगल के साथ जुड़ी हुई और क्या चीज़ें आप नहीं ले सकते वो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे अगर यहाँ पर केतु है किसी के तो उसे क्या रिसीव नहीं करना चाहिए। केतु अगर यहाँ बैठा है तो आपको किसी भी तरह का हीलिंग मटेरियल किसी से रिसीव नहीं करना है। अपने बेटे के लिए कोई आपको प्रोडक्ट दे रहा है, कोई चीज़ें दे रहा है, जैसे टॉय वगैरह दे रहा है, तो आपको रिसीव नहीं करना है, क्योंकि केतु आपके पुत्र को दर्शाता है, तो पुत्र से संबंधित चीज़ों को भी आप यहाँ पे रिसीव नहीं करेंगे। कोई आप देखते होगे ना कि राह चलते हुए फ़कीर लोग होते हैं, संत लोग होते हैं, रुद्राक्ष दे देते हैं, नहीं करना रिसीव अगर केतु यहाँ बैठा है तो। ब्रेसलेट कोई लाके ब्रेसलेट दे दे, जेम स्टोन दे दे आपको, या फिर किसी भी तरह की हीलिंग चीज़ें दे दे, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो केतु से जुड़ी चीज़ें क्या-क्या होती हैं। ये सब चीज़ें आपको रिसीव नहीं करनी चाहिए एज अ गिफ्ट। अब हो सकता है यहाँ पर आपके वीनस बैठा हो। अब अगर यहाँ पे वीनस बैठा है तो आप किसी तरह का परफ्यूम किसी से नहीं लेंगे, किसी की तरह के कपड़े किसी से एज अ गिफ्ट नहीं रिसीव करेंगे। वीनस से जुड़ी कोई भी चीज़ें अब आप यहाँ पे रिसीव नहीं करेंगे एज अ गिफ्ट। बाकी की चीज़ें वीनस से क्या होती हैं वो आपकी स्क्रीन के सामने दिख रहा है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब लेट्स सपोज यहाँ पे सैटर्न किसी का शनि बैठा है, तो अगर शनि बैठा है तो आप शूज़ को रिसीव नहीं करेंगे, आप किसी से जूते चप्पल इस तरह की चीज़ें नहीं लेंगे, चमड़े की लेदर की चीज़ें आप किसी से नहीं लेंगे, लेदर का वॉलेट वगैरह भी आप यहाँ पे परचेज नहीं करेंगे। तो ये देखकर बोला जाता था, लेकिन अब क्या हुआ कि इंस्टाग्राम के ज़माने में समय पर्स ही मतलब किसी से नहीं, बस वो लोग ना ले जिनका सैटर्न एट्थ हाउस में बैठा है। और क्या चीज़ें होती है सैटर्न से जुड़ी? आयरन की, लोहे से बनी कोई भी चीज़ आपको रिसीव नहीं करनी चाहिए एज अ गिफ्ट। बाकी चीज़ें आपकी स्क्रीन के सामने वो आप पढ़ सकते हैं, स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ऐसे ही अगर किसी व्यक्ति का यहाँ पर जुपिटर है, गुरु बैठा है, तो गुरु में भी वस्त्र नहीं लेने चाहिए किसी से, और जुपिटर यहाँ पर बैठा है तो वस्त्र देने भी नहीं चाहिए। देने पे तो अभी मैं आऊँगा वीडियो के लास्ट में बातें करूंगा। किसी भी तरह की भगवान की मूर्ति, भगवान की कोई फोटो, ईश्वर की कोई फोटो, चीज़ें नहीं लेनी। किसी भी तरह की कोई रिलीजियस बुक, जैसे कई लोग गीता गिफ्ट करते हैं, आपके लिए नहीं बना वो, आपको नहीं लेनी गीता किसी से फ्री में, रामायण किसी किसी से फ्री में नहीं लेनी, या आपके धर्म की जो भी रिलीजियस टेक्स्ट है वो फ्री में नहीं लेने आपको। तो यहाँ पे जुपिटर में आपको इन चीज़ों का ध्यान देना है। और देखते हैं क्या है, अगर किसी भी तरह का यहाँ पर आपका प्लेनेट लेट्स सपोज बैठा है मरकुरी या बुध, ऐसे में आप किसी तरह का स्टेशनरी का सामान नहीं लेंगे, लिखने पढ़ने वाली जो चीज़ें होती हैं वो आप रिसीव नहीं करेंगे, या किसी भी तरह के हरे रंग की चीज़ों को रिसीव करना आपके लिए ठीक नहीं है। किसी भी तरह का पौधा, पेड़ पौधा किसी से एज अ गिफ्ट रिसीव करना आपके लिए ठीक नहीं रहता। अब आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं यहाँ पर अगर चंद्रमा या मून बैठा हो, अगर यहाँ पर चंद्रमा बैठा है तो आपको पानी से जुड़ी हुई चीज़ें नहीं रिसीव करनी है। आपको पानी की बोतल कौन देता? देते हैं, फाउंटेन देते हैं लोग गिफ्ट में, जिसमें वाटर चलता रहता है। कई लोग एक्वेरियम देते हैं गिफ्ट में, नहीं रिसीव करना। आपको सफ़ेद रंग की चीज़ें रिसीव नहीं करनी है, जैसे शक्कर हो गया, दूध हो गया, चावल हो गया। और क्या है चंद्रमा से जुड़ी हुई चीज़ें जो आपको रिसीव नहीं करनी है, आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। अब लेट्स सपोज यहाँ पर किसी के सूर्य बैठ गया है, सन। अब इस व्यक्ति को क्या रिसीव नहीं करना है? किसी भी तरह की लाल रंग की चीज़ें आपको रिसीव यहाँ पर नहीं करनी है, ऑरेंज रंग की चीज़ें आपको यहाँ पर रिसीव नहीं करनी है, गोल्ड नहीं लेना है किसी से, गोल्ड ज्वेलरी आपको यहाँ पर नहीं लेनी है किसी से। और क्या चीज़ें सूर्य से जुड़ी होती हैं आपकी स्क्रीन के सामने, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इस तरह की चीज़ों को अब आप अवॉइड करेंगे। तो I hope मैंने यहाँ पर आपके लिए सारे प्लैनेट्स नौ ग्रहों को कवर कर लिया, लेकिन कुछ बातें अभी भी बची हुई हैं। जैसे कि आप में से प्रश्न उठ सकता है कि आ, मेरे तो कई सारे प्लेनेट आठवें घर में बैठे हैं तो मैं कुछ भी ना लूँ क्या? जी हाँ, आपको नहीं लेना चाहिए, आपको इश्यू हो सकता है, आपको प्रॉब्लम हो सकती है। और वैसे भी अगर आपकी कुंडली में चार या पांच प्लेनेट एक हाउस में बैठे होते हैं तो लाइफ में बहुत समस्याएं ऑलरेडी होती हैं जीवन में, और समस्याओं को आपको नहीं बढ़ाना चाहिए। अब किसी को हो सकता है कि अब कोई पंडित जी लैम्बोर्गिनी फ्री में गिफ्ट कर रहा है तो क्यों ना लें, कुछ बताओ इसका उपाय। अगर मान लीजिए ऐसी अवस्था, पहला तो पहली प्रायोरिटी है कि नहीं लेना। दूसरी प्रायोरिटी कि मान लो मन बहुत लालची है, मान ही नहीं रहा है, तो आप जब भी किसी से कुछ लें तो उसके बदले उसको पैसा दे दें। अब मान लेते हैं आप किसी से एक इलेक्ट्रॉनिक गैजेट लेते हैं तो बदले में आप उसको सौ, दो सौ, पाँच सौ रुपये दे दीजिए। वो पूरी वैल्यू ना हो उस आइटम की, चलेगा, लेकिन कुछ पैसा आपको देना पड़ेगा। आपको फ्री में नहीं लेना है, बस इतनी चीज़ है। वो गिफ्ट नहीं रह गया ना, अब सौदेबाजी हो गई, ट्रांजैक्शन हो गया, तो वो गिफ्ट नहीं रह गया। तो ये एक लूपहोल आप ट्राई कर सकते हो। लेकिन अभी मेरी बात पूरी नहीं हुई है। सिर्फ एट्थ हाउस की चीज़ों, एट्थ हाउस में बैठे ग्रहों की चीज़ें आपको रिसीव नहीं करनी है। एक चीज़ और ध्यान में रखनी है, अगर आपके हॉरोस्कोप में आठ नंबर में, आठ नंबर की राशि स्कॉर्पियो या कि वृश्चिक राशि होती है, इसमें भी जो प्लेनेट बैठे हैं उनकी चीज़ें आपको रिसीव नहीं करनी है। यानी कि लेट्स सपोज ये कुंडली है हमारी, धनु लगन की कुंडली है, यहाँ पे आठ नंबर आता है बारहवें हाउस में, यहाँ पर राहु बैठा था, यहाँ पर अगर सूर्य बैठ जाए तो आपको अब सूर्य की चीज़ें भी रिसीव नहीं करनी है और राहु की चीज़ें भी रिसीव नहीं करनी है। ओके, यहाँ पर मंगल बैठ गया तो अब सूर्य की भी नहीं रिसीव करनी है, मंगल की भी नहीं रिसीव करनी है और राहु की भी नहीं रिसीव करनी है। एक एग्जाम्पल और करते हैं। फॉर एग्जाम्पल एक हॉरोस्कोप है, लेट्स सपोज ये कर्क लगन की कुंडली बना लेते हैं। यहाँ पे कर्क लगन मतलब यहाँ की पहले हाउस में चार नंबर रहेगा। अब अगर पहले हाउस में चार नंबर रहता है तो यहाँ पर आता है पाँच छः सात आठ, आठ नंबर आएगा आपके फिफ्थ हाउस में। लेट्स सपोज फिफ्थ हाउस में यहाँ मरकुरी है, वीनस है, और यहाँ पे आपके एट्थ हाउस में कोई प्लेनेट नहीं बैठा है, तो क्या करना है, यहाँ पे कोई प्लेनेट नहीं बैठा तो, तो आप बच गए।
अब 8th house में कोई प्लेनेट ही नहीं तो बात खत्म। लेकिन 8वीं राशि में दो प्लेनेट बैठे थे, तो आप मरकुरी का कोई सामान और वीनस का कोई सामान अब आप गिफ्ट में ना लें तो आपके लिए बेहतर है। तो इस तरह से दो जगहों से चीज़ें देखनी है कि आठवीं राशि में और आठवें घर में कौन से प्लेनेट बैठे हैं। सबसे भाग्यशाली वो लोग हो जाएंगे जिनके दो आठवीं राशि भी खाली है, वहाँ पे कोई प्लेनेट नहीं बैठा और आठवां घर भी खाली है, तो आप मौज में हो भाई, जो मन करे वो लो। सो इस तरह से आपको अपने गिफ्ट डिसाइड करने हैं कि क्या नहीं लेना है। अब करना क्या है, जितना हो सके इन चीज़ों को दूसरों को गिफ्ट करने की कोशिश करिए, यानी कि रिसीव तो नहीं करना है, लेकिन अगर आप इसको दूर ले जाते हो, डोनेट कर देते हो, गिफ्ट दे देते हो, तो यही 8th house अब अच्छा होने लगता है। दूर जा रहा है ना आपसे, तो आपसे पेन, सॉरो, सफरिंग ये आपसे दूर जा रही हैं। इस तरह से आपको करना है कि इन चीज़ों का अब आपको डोनेशन करना है, गिफ्ट करना है, किसी को भी कर दीजिए। ओके, सो अब ये चीज़ हो गई क्लियर कि क्या नहीं लेना है और क्या देना है। अब एक चीज़ जो मैंने शुरुआत में आपसे कही थी कि कई लोग सेलिब्रेशन करते हैं, उसके बाद घर में झगड़ा लड़ाई हो जाता है। देखिए, ये मंगल से जुड़ी हुई प्रॉब्लम है। जिन लोगों के मंगल कुछ स्पेशल पोजीशंस में होते हैं, उनकी जब, जब वो सेलिब्रेट करते हैं तो मंगल की जगह अमंगल हो जाता है। हम कहते हैं ना मांगलिक कार्य है घर में, तो मंगल की जगह अमंगल हो रहा है उनके साथ, उनकी तबीयत खराब हो रही है, किसी की सर्जरी हो जा रही है, किसी की जॉब छूट जा रही है, जैसे वो कुछ सेलिब्रेट कर रहा है, ऐसे में लोग ना हंसना छोड़ देते हैं, ज़्यादा खुश ना हो भाई, कुछ गड़बड़ हो जाएगा। ऐसे में आप जब भी कुछ मीठा खाएं, कुछ भी मीठा खाएं, मंगल स्वीट्स को रिप्रेजेंट करता है, उसमें पिंच बहुत छोटा सा एक दो दाना आप नमक का डाल के खाएं। कई घरों में ये प्रैक्टिस ऑलरेडी होती है कि उनके यहाँ कुछ मीठा बनता है तो बहुत छोटा सा एक दो दाना उसमें नमक का डाल दिया जाता है अमंगल करने के लिए कि अब हम मीठा नहीं खा रहे हैं, उसमें थोड़ा नमकीन भी है। बस आप ये एक प्रैक्टिस करना शुरू कर दीजिए और उसके बाद आप रिजल्ट देखिए। तो दोस्तों यहाँ पे ये पूरा वीडियो मैंने आपको बनाया कि कौन सी चीज़ें एज अ गिफ्ट आपको नहीं लेनी चाहिए, पूरा लॉजिक समझाया। अब आपकी जिम्मेदारी है कि आप कमेंट करके बताएंगे कि क्या आपने लाइफ में ये चीज़ एक्सपीरियंस की थी कि कुछ चीज़ें गिफ्ट लेने के बाद चीज़ें प्रॉब्लम में आ रही थी, या फिर जब आप कुछ सेलिब्रेट कर रहे थे तो लड़ाई झगड़ा हो रहा था। ये वीडियो आपको कैसा लगा और इस तरह के डे टू डे लाइफ में यूज़ होने वाले ज्योतिष के सिद्धांतों को अगर आप सीखना चाहते हैं तो भी मुझे कमेंट करके बताइए। वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे।